इस समय सबसे ज़्यादा जो चर्चा का केस है समय वो ग्यान बापी, मंदिर और मस्जिद वाला जो बिबाद है वो है लेकिन सबसे खास बात यह है कि 31 साल के बाद एक फैसल आया है अब ग्यान बापी में जो परिसर में ब्यास जी का तेखाना तो उसा कूजा करने की का स्वागत क्या है यह लोग मिठाई भी बाट रहा है एक दूसरे को बधाई भी दे रहा है साब तोर से इनी से बज़े जान लेते हैं कि बज़े क्या फैसल आया है कतिस साल के बार के उस परिसर में जो ब्यास जी का तेखाना है उसमें हिंदु पक्ष को पूजा करने की अन्मुती मिल गई सबसे पहले आपके प्रतिक एपान कुरेशी नाम है मेरा और मैं धन्यबाद देता हूं अब एक कोट के पैसले को जो आए मुस्लिम समाज में भी उसी की ले रहे जो हमारा हिंदु मुस्लिम भाईशारा जैसे बनता आया है वैसा बना रहे इसलिए मैं क मौबत की नगरी है ताजमेल तो यसे हमारी मौबत बनी रहे इसलिए हम आज स्वागत करते हैं क्या प्रतिक्रिया है आज हिंदु पक्ष को 31 साल के बाद व्यास जी के तेह खाने में जाने का मौका मिलायत तालाफ हुई जो कोटना आदेश दिया अपना सही आदेश है जो काम नहीं हो पाए तो वह आज काम होना धरूरी है आप चाहिए जितनी जल्दी अगर यह मामला हो जाता है तो बढ़ी है लेकिन आप जो हो गया वह भी अच्छा है क्योंकि कोई नहीं टाल सकता कोट तो कोट है इसलिए हम यह चाहते हैं कि मौबत से ही सारा काम है इसको नहीं कर पाई वह फैसला हमारे योगिया दिदनाज जी ने मोधी जी ने लिया बहुत बढ़ी आपती निया बढ़ी आपती निया बड़ा सवाल यह जब राम मंदर का फैसला था उसके बाद से गाटन वाता बाइस तारीक को तो मोधी ने मंज से कहा था कि बड़ी तरास इसी देश अब उभर रहा है तो उनमें से एक जो विबादित केस था जिस पर तौर पर देखा जाता कई राजनितिक माइनों में राजनिती भी खूब ही इस केस पर तो उसमें अब यह फैसला आया है हैसे में तो मुस्लिम समाज और आप लोग क्या सोसते हैं मैं भी बताय तो था मुस्लिमों को तो और पार्टी दी सफा बसपा कॉंग्रेस यह मुसलिम समाज में बिर्यानी बनती है उसमें एक तेशवाच का पत्त डलता है तो उसको इसको इस्तमाल किया जाता है उसे खाया नहीं जाता इसलिए यही मुसलमानों को संग अरपार्टी करती रही है और मुसल्मान समझ चुका है इसलिए मुसलिम समाई ने मन बना लिया है और बना तक वा रहा है कि दो यार 24 में प्रदान मंतरी नरेंद मोदी जी को बना के भेज़ेंगे और मुसलिम आगर हमारी मुहबत की नगरी है और जो भी पैसला आया कोट का उसका हम स्वागत करते हैं धन्यबाद देते हैं इसलिए मुसल्मानों में बहुत कुछी की लिए है बोट बेंक के तोर पर अब तक लड़ाया जा रहा था हिंदु मुसलिम को कभी राम मंदर के नाम बेतों कभी ज्यानबापी के माम कभी मत्रा के नाम पर मुसलिम बोट तो किसी के लोगों होने तो मुसलिम हो को बहुत तरीके तो मतलब गलत इस्तेमाल गया और पार्टी होने जो कि आज मुसलिम समाज को हर चीज़े हिंदु समाज को मिलती है सारी चीज़े मकान है राशान है सारी चीज़े तो कोई बेद भाव नहीं है यह मतलब मुस्लिम समय के कुछ लोग इतने समय से कहां बैठे वे ते जो भी बैठे वे ते जो आज लोग निकल-णिकल का है राज उदम कर रहे हैं वो कहां थे और उनकी करने थे होगा क्या योगी की सरकार मुद्धी की सरकार इसमें कुछ नहीं आप दिश्वीर की इस शहर की खूर्फ शूरती है जिसे महबबत की नगरी की तोर पर जाना जाता है। करने की विवस्था की जाए सारा जो मसला है वो महबबत से उसका जो निप्टारा है वो आसानी से किया गए महरीकान सर्मा न्यूजटीन आगा